हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको एक ऐसी लोन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिस एप्लीकेशन का यूज़ करके आप कुछ ही मिनट के अंदर आप मोबाइल से इजीली टेन थाउजेंड तक का लोन आसानी से ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक देखना, कंप्लीट इस एप्लीकेशन का नाम मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप स्टूडेंट हो या आप कोई भी सैलरीड पर्सन हो या आप कोई बिजनेस करते हो, आपको ईजिली सभी को यहाँ से लोन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देख लेना। अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कर देना। जैसे आप इस, इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने होंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स, जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ नया इंटरफेस ओपन होगा। तो फ्रेंड्स, जैसे आप मोबाइल नंबर डालोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहां पर आपके यहां पर मोबाइल नंबर शो होंगे। मोबाइल नंबर के बाद में यहां पर आपको एक ओटीपी आएगा चार डिजिट का, उस ओटीपी को आपको एंटर करना होगा। जैसे आप ओटीपी एंटर करोगे और वेरीफाई का बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ नया पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो, तो फ्रेंड्स आपके सामने जैसे ओटीपी आ चुके हैं, देख सकते हो आप मेरे यहाँ पर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है, आपके ओटीपी यहाँ पर वेरीफाई हो जाएंगे। अब फ्रेंड्स आगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, यहाँ पर क्रिएट अ पिन आपको एक ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक पिन रखना होगा, जिस पिन को आप इस इस एप्लीकेशन को आप जैसे यूज़ करोगे तो आपको ये पिन इंटर करना होगे। तो फ्रेंड्स चार डिजिट के आप जो भी आप याद रख सको ईजी से या इजीली, तो फ्रेंड्स उन चार डिजिट के पिन आपको यहाँ पर डाल देने हैं। डालने के बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, ये पेज आगे लोड हो जाएगा। इसके बाद में वापस एक बार और आपको पिन डाल कर इसको वेरीफाई करना होगा। ठीक है, सेकंड बार आप जैसे ही पिन डालोगे, आप कंफर्म करोगे अपने पिन को। कंफर्म पिन करने के बाद आपके सामने कुछ नया पेज ओपन होगा, जहां पर फ्रेंड्स आपको कुछ यहां पर परमिशन देनी होगी। जहां पर आप देख सकते हो क्लियरली इनकी परमिशन मांगेगा एक फ़ोन कॉल, एसएमएस, कॉन्टैक्ट और लोकेशन की आपको परमिशन मांगेगा। परमिशन देने के बाद आपको यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है। इस पर टिक करने के बाद आपको यहाँ पर अलाउ पर एक्सेस पर क्लिक कर देना है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर इनकी प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट करके अलाउ एक्सेस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ परमिशन ऐसे इस तरह से आपको अलाउ अलाउ करना है। आपको एक बार लोकेशन की परमिशन भी देनी पड़ेगी, तो सभी आप परमिशन दे देंगे। इस परमिशन देने के बाद आपके सामने कुछ नया पेज ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अब आगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहाँ पर लिखा हुआ है अप्लाई फॉर अ लोन। यहाँ पर आप क्लियरली पढ़ सकते हो। अगर आप टाइम टू टाइम पे करते हो तो आपको यहाँ पर इजीली दस हज़ार तक रुपये तक का आसानी से लोन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आगे एक और रूल लिखा हुआ है, आप क्लियरली पढ़ सकते हो कि please make sure your Aadhaar is link with your mobile number and OTP will send to complete the process KYC. यानी फ्रेंड्स केवाईसी करने के लिए आपको यहाँ पर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर जुड़े होंगे तो उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो फ्रेंड्स अगर आपके जुड़े हुए हैं तो ठीक है, नहीं जुड़े हुए हैं तो आपको कुछ आगे एक और प्रोसेस आपको मिल जाएगी, उसका यूज़ आप इस एप्लीकेशन में कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अप्लाई नाउ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर बेसिक डिटेल देनी होगी।
तो फ्रेंड्स जैसे आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको सबसे पहले डालना होगा आपका फर्स्ट नेम जो आपके आधार कार्ड में दिया हुआ है। उसके बाद में आपको यहाँ पर आपका सर नेम यानी कि आपकी जो जाति है वो यहाँ पर आपको एंटर करनी होगी, जो भी आपको आधार कार्ड में दी हुई है। अगर नहीं दी हुई है तो भी आप यहाँ पर आपको एंटर करनी होगी। आपके आधार कार्ड में जाति नहीं है तो भी आप यहाँ पर एंटर कर, कर देना जो भी आपकी हो। इसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर आपको डेट डालनी है, यहाँ पर मंथ डालना है, यहाँ पर ईयर डालना है, यानी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर कंप्लीटली डालनी है। इसके बाद आपको सेलेक्ट करना है मेल फीमेल या अदर, जो भी आप हो मेल फीमेल जो आप सेलेक्ट करोगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आपका टाइटल सेलेक्ट करना होगा, आपकी मदर का, मदर के नेम का आपको यहाँ पर टाइटल सेलेक्ट करना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आप कर लोगे टाइटल सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर मदर नेम यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, एम I S select करोगे आप। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। अब फ्रेंड्स जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी है। यहाँ पर आपको वापस आप, आपको यहाँ पर मदर नेम डालने के बाद आपको यहाँ पर फादर नाम डालना होगा। फिर फ्रेंड्स सपोज नेम में यहाँ पर डालना होगा। इसके बाद आपको फादर का नाम डालना है। आपको आप सपोज का कौन सा रिलेशन है आप यहाँ पर डालोगे, फादर मदर जो भी है। इसके बाद आप अगर शादीशुदा हो तो यहाँ पर मैरिड पर क्लिक करोगे, सिंगल हो तो आप सिंगल पर क्लिक कर लेना। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देना होगा आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर आपको डालना होगा आपकी करंट एड्रेस, जो भी आपका एड्रेस है वो यहाँ पर आप डालोगे। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका पिन कोड डालना है। पिन कोड के बाद यहाँ पर आपको आपका स्टेट सेलेक्ट करना है, आपका जो भी स्टेट है सेलेक्ट करोगे। इसके बाद आपको अपनी सिटी सेलेक्ट करनी है। इसके बाद अगर आप चाहते हो तो आप अपने अल्टरनेट मोबाइल नंबर दे सकते हो, वरना ये ऑप्शनल है, आप इसको छोड़ सकते हो। इसके बाद आपको अपनी मेल आईडी देनी होगी। मेल आईडी देने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। अब फ्रेंड्स जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर आपको आपके वर्क आप क्या काम करते हो वो आपके सामने आ जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखते हो यहाँ पर आप स्टूडेंट हो तो भी आप लोन ले सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर टाइप ऑफ वर्क में आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आप सैलरीड पर्सन हो तो आप यहाँ पर सैलरीड यहाँ पर जॉब करते हो तो आप फर्स्ट सेलेक्ट करोगे। अगर आप बिजनेस करते हो सेकंड सेलेक्ट करोगे सेल्फ एम्प्लॉयड वाला। इसके बाद अगर आप स्टूडेंट होता है तीसरा वाला आप सेलेक्ट करोगे। आप अगर आपके कोई इनकम नहीं है तो आप नो इनकम सेलेक्ट करोगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, फ्रेंड्स आपको स्टूडेंट सेलेक्ट करो पर नो इनकम आपको सेलेक्ट नहीं करना है। ठीक फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना है, आपको नो इनकम सेलेक्ट नहीं करना वरना आपको नहीं मिलेगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पूछेगा कि अगर आप ये फ़ोन आप यूज़ कर रहे हो, ये फ़ोन आप ही का है या नहीं, तो फ्रेंड्स आपका है तो आप येस कर देना, वरना आप नो पर क्लिक कर सकते हो। तो पर मेरे हिसाब से अगर आप मेरी बात मानो तो आप येस पर क्लिक कर देना। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आगे पूछेगा कि आप इस फ़ोन को कितने महीने से यूज़ कर रहे हो या कितने साल से आप यूज़ कर रहे हो। तो फ्रेंड्स आप जितने भी महीने से यूज़ कर रहे हो जो भी है आप यहाँ पर क्लियरली डाल देना। क्लियर डालने के बाद आपको यहाँ पर इसको एक्सेप्ट कर लेना है। इस पर टिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो। यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम आपका जो भी आपकी डिटेल है फ्रेंड्स, पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने डाली होगी वो पूरी आपके सामने ओपन आ जाएगी। अगर आपकी ये सभी इन्फॉर्मेशन सही है तो आपको सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है।
ठीक फ्रेंड्स, वापस आपको आगे एक और पेज दिखाएगा जहाँ पर आपकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन यानी कि आपके mobile number, pin code, state जो भी दिखाएगा ये भी सभी सही है आपकी, अगर पूरी कंप्लीट तो आपको सबमिट एप्लीकेशन पर वापस से क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स आपके सामने आगे कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा जहां पर आपको इनकम, इनकम इन्फॉर्मेशन देनी होगी। अगर आप स्टूडेंट सेलेक्ट किया है तो आपको कुछ नहीं देना है। यहाँ पर अगर आपने आप सैलरीड या सेल्फ एम्प्लॉयड किया है तो आपको यहाँ पर आपको बताना होगा कि आप क्या काम करते हो। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लिखना चाहो जो भी लिख देना, जो भी आप जॉब करते हो जो भी हो। इसके बाद यहाँ पर एवरेज मंथली इनकम डालनी होगी, आप कितने रुपए आप महीने में कमाते हो। इसके बाद फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपको सामने यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा जहाँ पर आपको यहाँ पर टाइप ऑफ लोन सेलेक्ट करना होगा। आपको बिजनेस के लिए लोन चाहिए, पर्सनल लोन चाहिए, जो भी चाहिए। यहाँ पर आप वापस लोन यूज़ लिखा हुआ इसमें से आप एक कैटेगरी सेलेक्ट करोगे। इसके बाद में आपको यहाँ पर आपका कोई लोन पेंडिंग है बैंक या किसी लोन कंपनी के साथ तो आप येस करोगे, वरना आप नो पर क्लिक कर देना। ठीक है फ्रेंड्स, ये करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड्स जैसे आप ये सभी डिटेल दोगे तो आपको यहाँ पर वापस से सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। अगर इन्फॉर्मेशन दोनों सही है, इनकम और लोन इन्फॉर्मेशन वाली, तो आपको सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। अब आ गई फ्रेंड्स हमारी फाइनल स्टेज। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो, यहाँ पर आपको जो भी आपने पूरी डिटेल फिलअप की होगी, अगर ये सही होगा तो आपको कुछ ही मिनट या एक घंटे के अंदर अंदर आपको यहाँ पर लोन मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर क्लियर देख सकते हो, यहाँ पर लोन डिसीजन इज पेंडिंग. ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर if your loan application is approved you will get an S M S, आपको एक एस एम एस दे दिया जाएगा इनकी तरफ से, और फ्रेंड्स वो कुछ ही सेकंड के अंदर भी मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, एक घंटा तो मैं ऐसे बोल गया, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको लगभग मैं बताता हूँ पाँच मिनट या दो मिनट के अंदर आपको पता चल जाएगा आपको कितना लोन मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा हो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और फ्रेंड्स इस एप्लीकेशन का नाम है टी ए एल ए। ठीक है फ्रेंड्स, आप क्लियरली आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.